Good morning everyone, welcome to the class24. So कल के लिए मैं माफ़ी मांगती हूँ। यहाँ पे शाम को आपकी क्लास जीके की हो गई थी। जीके की अब से पूरा रेगुलर सेशन रहेगा और साइंस का भी ये रहेगा आपका रेगुलर सेशन, ठीक है। आप संडे तक जो है वो 2018 के पीवाईक्यू कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको टॉपिक वाइज एनसीईआरटी से जो चैप्टर वाइज चीज़ें जो है वो कराने वाली हूँ, जिसमें हम सबसे पहले जो है वो बायोलॉजी के साथ ही शुरू करेंगे। तो ALP के सारे बच्चे और सारे बच्चे जो साइंस की तैयारी कर रहे हैं और एनसीईआरटी जो है ना उनको नाइन्थ और टेंथ की कंप्लीट करनी है, तो आपके सामने एनसीईआरटी की क्लासेस फ्रॉम दी ट्वेंटी सिक्स्थ, ठीक है, twenty sixth of the, uh, this month, twenty six of the October हम शुरू करेंगे। तब तक आप मेरे साथ सारे के सारे पीवाईक्यू कर लो, यानी कि जितने भी क्वेश्चन आपके ALP से रिलेटेड हैं वो सारे कंप्लीट कर लो जो 2018 में है। पीवाईक्यू लास्ट में करना हमेशा जो है वो कोई अच्छी बात नहीं होती है। पीवाईक्यू इनफैक्ट शुरू में करना चाहिए। किसी भी एग्जाम वो आप देने जा रहे हो, सबसे पहले एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है ना वो देख लो कि कैसे क्वेश्चंस पहले आते थे, उसका लेवल क्या है, या किस तरीके के क्वेश्चन आपको, अ, पूछे जाते हैं, डीपली पूछते हैं या कैसे, तो वो सारी चीज़ें आपकी यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगी। थोड़ा सा फेस्टिवल अभी टाइम है, 26-25 तक नॉर्मल हो जाएंगी सारी चीज़ें, फे-, दिवाली अपनी हो जाएगी, तो उसके बाद जो है ना वो हम क्लासेस रेगुलर भी करेंगे और प्रॉपरली भी करेंगे, ठीक है। तो एक बार शुरू करें यहाँ पे 2018 के क्वेश्चन, साथ में आपका सीजीएल का ब्रह्मास्त्र बैच सुन-, अ, चल रहा है यहाँ पे, तो वो आप एनरोल कर सकते हो यहाँ पे। और आज कल का वेट करिए, आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज जो है ना, एसएससी की जो टेस्ट सीरीज है वो भी आपकी साथ में यहाँ पे, अ, चल रही है, तो एक बार शानदार तरीके से आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन करके चीजें कंप्लीट यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। आप class24 एप्लीकेशन पे जाइए, आपको सारी क्लासेस जो है ना वहां पे मिल जाने वाली हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर जल्दी से शुरू करते हैं। देखिए इनमें से ना आपको एक सीक्वेंस में अरेंज करना है, right. Mutation, reproductive isolation, natural selection और एवोल्यूशन। उत्परि-, अ, उत्परिवर्तन, म्यूटेशन, जनान, जनानात्मक विलगन जो आइसोलेशन है, नेचुरल सिलेक्शन प्राकृतिक चयन और विकास यानी कि इवोल्यूशन। अब आप बोलोगे ये कहाँ का चैप्टर है, क्या है, तो आप याद रखिए जब आप जेनेटिक्स का चैप्टर पढ़ते हो तो उसके साथ ही एवोल्यूशन का एक चैप्टर आता है, एवोल्यूशन एंड हेरिडिटरी, जो आपके टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में बायोलॉजी में आता है। यहाँ पे अरेंज आपको क्या करना है, आपको अरेंज इस तरीके से करना है कि पूरे सीक्वेंस की अगर मैं बात करूं तो कौन सी चीज किस तरीके से हमारे जो सिस्टम है ना उसमें हुई होगी, या विकास के दौरान जो भी चीजें आपकी एक सीक्वेंस में हुई है ना उनकी बात यहाँ पे की जा रही है। जो यहाँ पे लिखा है वही सही सीक्वेंस है। पहले म्यूटेशन हुआ होगा, फिर रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन, फिर नेचुरल सिलेक्शन और फिर एवोल्यूशन यानी कि विकास, यानी कि ए बी सी डी करके आप इसका आंसर याद रखना। कहीं से भी इजी क्वेश्चन नहीं है। अगर ये क्वेश्चन आपसे आगे के दो साल बाद भी पूछा जाएगा तो भी ये क्वेश्चन जो है वो मुश्किल ही होगा, क्योंकि इन चारों चीजों को समझना अपने आप में थोड़ा सा मुश्किल है। मैं आपको भी पहला पॉइंट बता दे रही हूँ। म्यूटेशन जो है वो ह्यूगो डी व्रीस के द्वारा दी गई थी और उनके द्वारा ये कहना था कि म्यूटेशन का मतलब होता है कि डीएनए में ऑल्टरनेशन होना, डीएनए में कहीं पे भी प्लस या माइनस होना, पॉजिटिव और नेगेटिव अफेक्ट इफेक्ट होना, जिसकी वजह से एक साथ पूरी पॉपुलेशन जो है वो खत्म हो सकती है या शुरू हो सकती है या उसमें कोई ना कोई नए चेंजेस आ सकते हैं। एवोल्यूशन होता है कि विद टाइम, समय के साथ चीजों के इवॉल्व होना, समय के साथ चीजों में बदलाव आना, ये एवोल्यूशन कहा जाता है। तो आप याद रखिए दोनों इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है ना। What is the action of dry HCl gas on dry litmus paper? अगर आपके पास लिटमस पेपर है, है ना, आप इस पे ड्राई HCl gas जो है वो रिलीज करो तो पेपर के ऊपर क्या इफेक्ट होगा ये जरा बता दीजिए। अच्छा, आपके जो शाम की आठ बजे वाली आपकी जो स्पेशल साइंस स्पेशल क्लास चलती है ऐप के ऊपर, वो मैंने आपकी उसकी पीडीएफ अपडेट हो चुकी है, राइट। कल वाली जो क्लास अपन ने की थी शाम वाली, उसकी पीडीएफ यूट्यूब वाली अपडेट नहीं हुई है। अच्छा, कल शाम की यूट्यूब वाली क्लास का पीडीएफ अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है, मैं उसको एक बार करा देती हूँ। मुझे लगा मैंने सब कुछ अपडेट करवा दिया है ना। तो ज़रा यहाँ पे बताइए कि अगर ड्राई एचसीएल गैस जो है ना उसको अगर ब्लू लिटमस पेपर के ऊपर यहाँ पे किया जाएगा, लगाया जाएगा या गैस जो है ड्राई एचसीएल वाली वो पास की जाएगी, तो यहाँ पे क्या चीज़ जो है वो हो जाएगा। इनमें से आपको कौन सा आंसर लिखना है? आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर लिखना है, यानी कि क्या एक्शन होगा, बताइए जरा जल्दी से एक बार। ए कैसे होगा? ए होगा, बी होगा। फोन को थोड़ा जूम कर लो भाई, प्लस माइनस कर लो अपना फोन थोड़ा सा, इसको तो जूम नहीं कर सकते। What is the action of the dry HCl gas on the litmus paper? तो एच या यहाँ पे ना आप ड्राई है, गैस है, ये सब में नहीं पढ़ना है। एचसीएल आपको पता है एसिड होता है, है ना, और एसिड जो है वो हमेशा क्या करते हैं, एसिड हमेशा ब्लू लिटमस पेपर को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, रेड लिटमस पेपर में, ठीक है। Blue litmus paper turns red. अब यहाँ पे आप ये याद रख लो, ड्राई एचसीएल है तो जो है ना वो लिटमस पेपर की बात कर रहे हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चन है इसमें कहीं पे भी आपका जो लिटमस पेपर है उसके ऑप्शंस को लेके थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल चीज है जो आप लोग को याद रखनी है, है ना। वैसे इसका क्वेश्चन का आंसर ब्लू टू रेड होना चाहिए, लेकिन इसको अगर हम प्रॉपरली मैं अगर इस क्वेश्चन की मैं बात करूं तो क्योंकि यहाँ पे आपका लिटमस पेपर एसिड में H plus और Cl माइनस जो है ना वो आपका हमेशा आइसोलेशन या फिर जो है ना इलेक्ट्रोलाइसिस हो जाता है। अब इस क्वेश्चन को जरा देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में जब ALP ने अपना आंसर दिया था तो वही आंसर था जो आप लोग सब दे रहे हो, that is blue litmus paper turns red. ऐसे क्वेश्चन आपको बता भी रहे हैं, लेकिन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दैट ब्लू और red litmus paper does not change its colour, यानी कि बी। जब भी आप ड्राई HCl की बात करोगे या हम यहाँ पे ड्राई, अ, HCl कभी भी लिखते हैं ना, आप हमेशा याद रखो कभी भी लिटमस पेपर का कलर चेंज नहीं होगा। अगर ड्राई की जगह यहाँ पे एक्वस HCl लिखा होता तो आंसर आपका ए होता, ठीक है। जो आपने यहाँ पे आंसर ए दिया है वो तब होता जब यहाँ पे ड्राई की जगह सिर्फ HCl लिखा होता या फिर एक्वस लिखा होता तो उस केस में गैस नहीं होता। एक्वस HCl या सिर्फ HCl लिखते तब आपका कलर जो है वो रेड हो जाता। इस कंडीशन में HCl का या लिटमस पेपर जो है उसके ऊपर HCl का कोई भी इफेक्ट नहीं होने वाला है, यानी कि लिटमस पेपर जैसा है वैसा ही रहेगा, कुछ भी चेंज नहीं होगा। देखो dry HCl no change, action on litmus paper, चाहे लिटमस पेपर रेड हो चाहे लिटमस पेपर ब्लू हो, कोई भी चेंज नहीं होने वाला है। अमोनिया गैस ये क्या करती है, लाल को नीले में तब्दील कर देती है। नींबू पानी, अ, नींबू पानी या lemon juice blue to red. Carbonated soft drink, जो आपकी ये कोल्ड ड्रिंक्स आती है ना, कोका कोला और ये जो कोल्ड ड्रिंक्स आप बोलते हो, ये सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं, ये ब्लू टू रेड में बदल देती हैं। दही ब्लू टू रेड में बदल देता है। सोप सोल्यूशन जो है वो रेड टू ब्लू में कर देता है, ठीक है। सोप सोल्यूशन जो है वो रेड टू ब्लू में कर देता है। तो यहाँ पे याद रखो ड्राई HCl जो है वो कोई भी चेंज नहीं लेके आएगा। याद रखेंगे इस क्वेश्चन को, अब से याद रखेंगे ना, ड्राई HCl की वजह से कोई भी चेंज जो है वो नहीं आने वाला है इस पूरे पार्ट में। The weight of a body on the surface of the moon is 300 newton. The weight of the same boy on the surface of the earth will be, the weight of a boy on the surface of moon, जो चंद्रमा है ना उसकी, ये कैसे दिखेगा क्वेश्चन यार इतना, द वेट ऑफ द, मैं लिख दे रही हूँ यहाँ पे, weight of the boy on the surface of the moon. चांद पे अगर किसी बच्चे का वजन जो है वो 300 न्यूटन है तो आप ये बता दीजिए कि उसी बच्चे का वजन जो है वो धरती पे कितना होगा, बताइए जरा, धरती पे कितना रहेगा वजन।
वेरी गुड। यहाँ पे बस ड्राई वाला पार्ट याद रखिए, ड्राई वाले पार्ट में आपके जो इलेक्ट्रोलाइसिस है उनका डिसोल्यूशन नहीं होगा, इलेक्ट्रोलाइसिस जो है वो टूटेंगे नहीं, इस वजह से आपको यहाँ पे ये वाली चीज जो है वो रखनी पड़ती है थोड़ी सी याद में। देखो यहाँ पे आपका सिंपल सा फॉर्मूला है, आप इसमें ज्यादा कैलकुलेटिव मत होइए, आप सीधा सा कैलकुलेट करिए। जो जब भी किसी भी पर्सन का मून पे वेट होता है वो पृथ्वी के वजन का एक बटा छः होता है। क्या होता है? एक बटा छः। क्यों भाई? ग्रेविटी की वजह से। पृथ्वी पे जो ग्रेविटी है उसको अगर हम मून की ग्रेविटी से कंपेयर करते हैं तो वो छह गुना ज्यादा है, यानी कि पृथ्वी की ग्रेविटी मून से छह गुना ज्यादा है। और मुझे अगर वजन का फॉर्मूला लगाना होता है तो मैं मास इंटू ग्रेविटी वाला फॉर्मूला जो है वो लगाती हूँ, है ना। लेकिन हमको इधर ये पता है कि जो जो मास है ना, द्रव्यमान है, वो आपका स्थिर रहता है, वो कांस्टेंट रहता है, उसमें भी कोई भी चेंज नहीं आने, चेंज आपका ग्रेविटी में आता है। जब आप धरती पे हो तो 9.8 हो गया, वैसे आपका 1.6 तो 6 गुना हो गया, तो यहाँ पे आंसर भी 6 गुना हो जाएगा, यानी कि तीन छह अठारह, अठारह सौ न्यूटन, ठीक है, बराबर है ना। Which of the following animal do not belong to class of reptiles, इनमें से कौन सा रेप्टाइल को बिलोंग नहीं करता? टर्टल, मेढक, सांप और मगरमच्छ, इनमें से कौन सा रेप्टाइल्स को बिलोंग नहीं करता? क्वेश्चंस में अब थोड़ा कल वाले क्लास में ना थोड़ा अच्छे से लगाने की कोशिश करती हूँ, ये है नहीं, विजिबल नहीं है ना ज्यादा आप लोगों को, चलो इसीलिए मैं थोड़ा प्रॉपरली क्वेश्चन पढ़ देती हूँ। इनमें से कौन सा जानवर सरीसर्प वर्ग से संबंधित नहीं है? ये एक्चुअली, अ, ये था ना कि वैसे तो ये टाइप भी हो जाते और आपको बढ़िया से दिख भी जाते, लेकिन टाइप करके कई बार चीजें बदल जाती हैं, गूगल आंसर चेंज कर देता है, थोड़ा लैंग्वेज बदल देता है, इसीलिए मैं चाह नहीं रही थी कि लैंग्वेज जरा भी बदले, जैसा आपके पेपर में आए बिल्कुल वैसे ही लैंग्वेज आना चाहिए। Which of the following animal do not belong to class of reptiles, तो आप यहाँ पे याद रखेंगे मेढक। मेढक रेप्टाइल तो नहीं है, मेढक आपका क्या है, एम्फीबियन है, क्योंकि ये पानी और जल और थल दोनों पे रह सकता है, तो मेढक एम्फीबियन है। जबकि आपका स्नेक, क्रोकोडाइल और टर्टल क्या है, रेप्टाइल, रेप्टाइल्स है ना। तो वर्टिब्रेट में आपके पास रेप्टाइल्स जो हैं ये सारे के सारे आपके रेप्टाइल्स हैं, और ये मेढक हुआ, सैलामेंडर हुआ, टोड हुआ, ये सब आपके, अ, एम्फीबियंस बोले जाते हैं, ठीक है। पौधों में डैश हार्मोन के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं। जैसे क्वेश्चन थोड़ा लंबा होता है ना तो उसको सही से अरेंज करने में दिक्कत होती है, वरना क्वेश्चन कटता है या बोर्ड पे नहीं आता। अब जैसे ये है, ये सही से अरेंज है तो आ रहा है, दिखाई भी दे रहा है। पौधों में डैश हार्मोन के संचार के कारण प्रकाश की ओर झुक जाते हैं। Plant bends towards the light due to the diffusion of the hormone on the other side of the shoot. Plant hormone बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जब भी हम मैं आपको शॉर्ट टॉपिक कराऊंगी, एक टॉपिक प्लांट हार्मोन का जरूर से करना है अपने को। प्लांट हार्मोन की यानी कि पौधों के हार्मोन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे पास जो स्टेम होती है ना, जिसको आप शूट के नाम से जानते हो, जब वो ग्रो कर रही होती है तो हमेशा एक चीज होती है कि हमेशा प्लांट जो है वो लाइट की तरफ झुकते हैं, ठीक है। तभी तो हम प्लांट्स के शूट्स को क्या बोलते हैं, पॉजिटिवली पॉजिटिवली आपका सन का जो एनर्जी होता है that is positively phototropic, positively phototropic, यानी कि धूप की तरफ जो है ना ये खींचते हैं। जबकि अगर मैं रूट की बात करूं तो जो जड़ें होती है ना वो नेगेटिवली, अ, फोटोट्रॉपिक होती हैं, वो हमेशा धूप से दूर भागती हैं। आपने एक कॉमन सी चीज सुनी भी होगी, जब भी आप प्लांट ट्रांसफर करते हो तो प्लांट हमेशा जो है वो रात के समय ट्रांसफर करना चाहिए या ऐसी जगह ट्रांसफर करना चाहिए जहां पे धूप बिल्कुल भी नहीं आ रही हो, क्योंकि अगर जड़ों को धूप दिख गई ना तो वो फिर पेड़ जो है वो आपका ढंग से उगेगा नहीं। तो आप याद रखिए पॉजिटिवली जियोट्रॉपिज्म है, और ये एक्शन या ये एक्टिविटी हमेशा किसके कारण होती है, ऑक्सिन की वजह से होती है, ठीक है, ऑक्सिन की वजह से, है ना। तो यहाँ पे याद रखिए ऑक्सिन की वजह से पेड़ हमेशा क्या होता है, लाइट की तरफ झुकता है। The most reactive of all the metal, आपके सामने चार मेटल लिखे हुए हैं, है ना, निकल, लेड, कैल्शियम और एल्यूमिनियम। इन चारों में से सबसे ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट अभिक्रियाशील जो है वो कौन रहेगा? कमेंट में तो पिन नहीं हो पाएगी, आपकी ऐप पे जो पीडीएफ है वो जाती है, ठीक है, आपकी ऐप पे पीडीएफ जो है वो अपडेट होती है, उसका आप टेंशन नहीं लो यहाँ पे। और जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको पढ़ो, आपका ऐप पे पीडीएफ अपडेट होता है, टेलीग्राम में ढूंढना क्यों है, एक ही टेलीग्राम है उसी में ही पीडीएफ अपडेट होती है। ऐप पे चले जाओ, class24 का ऐप डाउनलोड कर लो, उस ऐप में जाके आपको हर सब्जेक्ट की हर चीज की पीडीएफ जो है वो अपडेट हो जाती है। इनमें से सबसे ज्यादा 49 का देखो मैं कुछ नहीं बोल सकती हूँ भाई, 49 मार्क्स का तो मैं बिल्कुल श्योर नहीं हूँ कैसे चीजें जाएंगी, ऑल्दो अभी थोड़ा सा अब आंसर शीट आप आने ही दीजिए, थोड़े बहुत दिनों में आपकी आंसर शीट भी आ जाएगी, तो तभी हम देख लेते हैं। कैल्शियम करके याद रखें, सोडियम, पोट-, पोटाशियम सोडियम के बाद तीसरे नंबर पे कैल्शियम आता है, चौथे नंबर पे मैग्नीशियम। तो अगर हम आपको टॉप फोर एलिमेंट्स जिनकी रिएक्टिविटी याद रखनी है तो पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम, तो कैल्शियम यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एल्यूमिनियम बिल्कुल भी रिएक्टिव नहीं होता है, ठीक है, एल्यूमिनियम की रिएक्टिविटी जो है मतलब इन चारों के कंपैरेटिवली ये चार आपके जो है वो मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट बोले जाते हैं। पांचवें नंबर पे आपका एल्यूमिनियम आता है, है ना, और वैसे भी एल्यूमिनियम अपनी ऑक्साइड की लेयर बना लेता है, इसलिए ज्यादा दिक्कत भी नहीं होती। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है? The particle of matter are in stationary state, the particle of matter attracts each other, the particle of matter have spaces between them, या the particle of matter are extremely small. अगर पार्टिकल्स के या मैटर वाले चैप्टर से मुझे किसी एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे देना होगा, मैटर की डेफिनेशन क्या होती है यहाँ पे? मैटर जो होता है वो हमेशा, अ, जो है उनके बीच में स्पेस होता है, कांस्टेंट मोशन होती है, दे आर वेरी स्मॉल या अट्रैक्ट ईच अदर, है ना, दे अट्रैक्ट ईच अदर। आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट लिखना है, इनकरेक्ट। जितना भी आपके इस ब्रह्मांड के अंदर पदार्थ है, आपका खुद का शरीर जो है वो मैटर है, मास है, आपके सामने जो भी चीजें दिखाई दे रही हैं हर एक चीज जो है वो स्पेस, अ, जो है लेती है, कुछ उसका कुछ वॉल्यूम होता है। तो anything which takes the space and has the volume, उन सबको आप क्या बोलते हो, मैटर या पदार्थ के नाम से जानते हो। तो यहाँ पे जो पार्टिकल ऑफ मैटर है वो स्टेशनरी स्टेट में है, ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आपके जो पार्टिकल्स होते हैं वो हमेशा कंपन की अवस्था में होते हैं, कंपन, वाइब्रेशन। इसीलिए तो जब मैं बोल रही हूँ तो आपको सुनाई दे रहा है क्योंकि मेरे आसपास बहुत सारे पार्टिकल हैं जो वाइब्रेट कर रहे हैं। तो कभी भी आप याद रखिए क्वेश्चन में इनकरेक्ट पूछा है, गलत पूछा है, तो आपका स्थिर अवस्था में पार्टिकल होते हैं, ये बात गलत है। लेकिन particle of matter attracts each other, have spaces between them या एक्सट्रीमली स्मॉल, तो वो चीज आपकी यहाँ पे सही है। Aqueous solution of copper sulphate, बताइए कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन aqueous solution of copper sulphate जो है, अब देखो ऊपर में पहला क्वेश्चन ड्राई एचसीएल को लेके था, अब आप देखो यहाँ पे है वही चीजें लिटमस पेपर को लेके है, लेकिन अब लिखा है एक्वा सॉल्यूशन का कॉपर सल-, अ, एक्वा, कॉपर सल्फेट का aqueous solution, copper sulphate C U S O four है। जरा बताइए यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट जो है वो आपकी ठीक है, मतलब कौन सी स्टेटमेंट सही बैठेगी ना। आपका लिटमस पेपर कोई अफेक्ट ही नहीं कर रहा, ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देगा, रेड लिटमस को नीले में कन्वर्ट कर देगा, या रेड और नीला दोनों जो है ना उसको अफेक्ट करेगा। बताओ कॉपर सल्फेट जो है, कॉपर सल्फेट जो है वो क्या है आपका सी यू एस ओ फोर जो है वो आपका क्या है, this is acting as the acidic, और एसिडिक चीज क्या करती है, रेड में कन्वर्ट कर देती है। यहाँ पे आंसर हमें लिखना पड़ेगा ब्लू टर्न्स रेड, लेकिन ड्राई वर्ड जब एच सी एल में लिखा हुआ था तब हमको क्या करना है कि कोई कन्वर्जन नहीं होगा। मेरे ख्याल दोनों चीजें क्लियर हैं, एक्वस और इसका मतलब भी समझ आ गया। एसिडिक सॉल्यूशन में क्या हो गया, वो रेड हो गया, बेसिक सॉल्यूशन में वो नीला हो गया, और आपके पास बेसिक सॉल्यूशन में कई बार पीएच के कलर के हिसाब से भी चीजें जो हैं वो चेंज हो जाती हैं। तो C U S O four acidic है तो लाल में बदल जाएगा। The number of neutrons present in nitrogen atom, neutrons की नंबर जो है वो हम हमेशा कैसे निकालते हैं। अब नाइट्रोजन की बात करते हैं, नाइट्रोजन का एटॉमिक मास चौदह होता है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सात होता है। अगर आपसे कोई भी न्यूट्रॉन निकालने को पूछता है तो आप सीधा जो है एटॉमिक मास में से एटॉमिक नंबर जो है वो माइनस कर दो, यानी कि चौदह में से सात गया तो सात, यानी कि डी ऑप्शन बच गया। न्यूट्रॉन की संख्या निकालने को पूछा है ना, तो आपके पास टोटल जो प्रोटॉन की संख्या होगी उसमें से आप उसके एटॉमिक नंबर की संख्या जो है ना, अ, जो वो इक्विवेलेंट, जैसे जितना प्रोटॉन है वही एटॉमिक नंबर है, तो आइडियली आप क्या कर रहे हो, मास नंबर में से प्रोटॉन की संख्या जो है वो माइनस यहाँ पे करने लग रहे हो। Which of the following is not a radioactive element? Radioactive element इनमें से कौन सा नहीं है? टाइटेनियम, प्लूटोनियम, थोरियम और यूरेनियम। अब आप याद रखो कि जब भी आप ये क्वेश्चन यहाँ पे कर रहे हो तो यहाँ पे अगर मैं टाइटेनियम वर्ड देखूँ तो टाइटेनियम तो एक ऐसी चीज है जो गाड़ियाँ बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कार्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए आपकी टाइटेनियम बहुत ज्यादा क्या हो गया, नहीं कमेंट्स में पीडीएफ नहीं आ पाएगा।
कमेंट्स में पीडीएफ नहीं आ पाएगा, ये पी, पिन वाला पीडीएफ का कॉन्सेप्ट नहीं रखो। आपके ऐप पे सारी पीडीएफ जा रही है और टेलीग्राम पे सारी पीडीएफ जा रही है। कल आपकी पेड वाली गई है, कल शायद सात बजे वाली बस नहीं गई है मेरे ख्याल से, और वो भी शायद मेरी वजह से नहीं गई क्योंकि मुझे लग रहा था मैंने भेज दी है, अभी लग रहा है नहीं। पिन कमेंट्स में नहीं, कमेंट्स में नहीं, इतना क्या दिक्कत हो जाती है आप लोगों को बताओ। ऐप पे चले जाओ, टेलीग्राम पे चल जाओ, कहीं पे भी चल जाओ, दो दो जगह पीडीएफ अपडेट हो रही है, पिन नहीं हो पाएगी, सॉरी डोंट राइट इट, है ना। चलिए, which of the following is not a radioactive, तो टाइटेनियम जो है वो आपकी कार्स मैन्यू कार्स मैन्युफैक्चरिंग में भी इस्तेमाल होता है, और अगर कार्स में इस्तेमाल हो रहा है इसका मतलब रेडियो एक्टिव एलिमेंट तो वो नहीं है ना, तो टाइटेनियम करके आंसर लिखो यहाँ पे, है ना। टाइटेनियम कहाँ पे लोकेटेड होता है, देखो आपका जब भी हम ये वाले एलिमेंट्स की बात करते हैं ना, तो आप चाहे इंडस्ट्रीज की बात कर लो, फैक्ट्रीज की बात कर लो, ऑटोमोबाइल्स की बात कर लो, व्हीकल्स की बात कर लो, आपके ज्यादातर एलिमेंट्स जो हैं वो यहाँ से यहाँ तक के इस्तेमाल होते हैं, यानी कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स इस्तेमाल होते हैं। और मैं टाइटेनियम की बात करूँ तो एटॉमिक नंबर 22 के साथ चौथे ग्रुप में रखा हुआ टाइटेनियम जो है वो बहुत ज्यादा इन सारी पार्ट्स में या इन सारी चीजों में इस्तेमाल होता है। साउंड कैन नॉट ट्रेवल इन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, निर्वात या वैक्यूम में साउंड ट्रेवल नहीं कर पाती है, जबकि लाइट जो है वो ट्रेवल कर पाती है हर जगह, यानी कि चारों फेजेस में। और साउंड जो है वो आपकी तीन फेजेस में तो ट्रेवल कर सकती है, लेकिन निर्वात में नहीं, क्योंकि साउंड को ट्रेवल करने के लिए हमेशा पार्टिकल्स जो है ना वो चाहिए होते हैं। मैं बोल रही हूँ आपको सुनाई दे रहा है वो इसलिए क्योंकि पार्टिकल्स हैं यहाँ पे मेरे और आपके बीच में यहाँ पे, तो वैक्यूम करके याद रख सकते हैं, ठीक है, वैक्यूम करके याद रखिए। The female reproductive part of the flower is called, हम मेल और फीमेल के जो फ्लावरिंग प्लांट, देखो फ्लावर का फीमेल और मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, उनका स्ट्रक्चर और उनका डायग्राम, जिसको मैं एल एस ऑफ फ्लावर बोल सकती हूँ, longitudinal section of the flower बोल सकते हैं। ये कॉमन सा क्वेश्चन है या एक कॉमन सा टॉपिक है जो हर एक एग्जाम में जो है ना वो पूछा जाता है, तो इसकी भी अलग से आप लोगों के लिए वीडियो आ जाएगी, डिटेल्ड आ जाएगी। हालाँकि डिटेल में भी जब हम करेंगे तो भी समझ लेंगे। अभी के लिए आप याद रखो कि इसको बोला जाता है कार्पल, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, अंडप। और स्टेमन या पुंकेसर जो है वो किसके लिए लिखा जाता है, यहाँ पे नर भाग के लिए। किसके लिए लिखा जाता है, नर भाग के लिए, ठीक है। तो याद रखिए यहाँ पे अंडप और स्टेमन, स्टेमन या पुंकेसर पुरुष के लिए यानी कि नर भाग के लिए फ्लावर के, और कार्पल यानी कि फीमेल्स के लिए, ठीक है। अच्छा, कार्पल को किस और नाम से जानते हैं, कार्पल को हम पिस्टिल के नाम से भी जानते हैं, या फिर इसको गाइनोइशियम के नाम से भी लिखा जाता है। किस नाम से, गाइनोइशियम। जबकि स्टेमन जो है उसको आप स्टेमन या फिर एंड्रोइशियम जानोगे, एंड्रोइशियम, ठीक है, एंड्रोइशियम जो है वो यहाँ पे जानने वाले हैं। तो ये आपके स्ट्रक्चर हो गया। ये देखो ये वाला जो है ना स्टिग्मा स्टाइल और ये ओवरी, ये कार्पल कहा जाता है, जबकि स्टेमन, एंथर और फिलामेंट के लिए यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं। The unit of power used in industry, the unit of power used in industry, उद्योगों में प्रयुक्त शक्ति या पावर जो है उसकी इकाई जो है वो क्या होती है? हाँ, कार्पल को पिस्टल के नाम से भी, यस, कार्पल को पिस्टल के नाम से भी जानते हैं, अदरवाइज इसको पुंकेसर के नाम से भी जाना जाता है। हाँ जी, टेलीग्राम में आपको पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम की कोई दिक्कत नहीं है। तपन भैया आप थोड़ा सा इसी चैनल के पीछे की वीडियोस पे जाएँगे तो आपको कल शाम की वीडियो दिख जाएगी, है ना। तो पहले एक बार देख लिया करो फिर बोला करो। यहाँ पे copy paste copy paste copy paste क्यों बंद है नहीं लिखा ना। और थोड़ा अगर रेगुलर रहोगे ना तो पता भी चलेगा कि क्यों बंद थी क्लास, या क्या रीजन थे, या कब से होगी, क्या पढ़ेंगे। थोड़ा रेगुलर रहोगे तो पता लगेगा, ठीक है ना। कॉपी पेस्ट नहीं करिए। The unit of power in used in industries. अब देखो ध्यान से देखो, क्वेश्चन में आपको इंडस्ट्रीज लिखा हुआ है और जब हम इंडस्ट्रीज की बात करते हैं तो हॉर्स पावर लिखना होता है। बाकी तो ये सारी जूल्स को, जूल को छोड़ के बाकी सारी यूनिट ठीक ही है ना। किलोवाट भी ठीक है आपकी, जो है वो वॉट भी ठीक है और हॉर्स पावर भी ठीक है। जब हम इंडस्ट्रीज की बात करते हैं तो इंडस्ट्रीज में पावर को आप हॉर्स पावर के रूप में यहाँ पे इस्तेमाल यहाँ पे करने लग रहे हो। Which of the following is not the combined form of carbon, इनमें से कौन सा कार्बन की कंबाइंड फॉर्म को नहीं बोला जाता है। Which of the following is not the combined form of carbon, combined form of carbon कौन सा नहीं है? हाँ जी बिल्कुल, वन हॉर्स पावर आपका सात सौ छियासी वॉट के बराबर होता है, ठीक है। और इंडस्ट्री का मतलब आप ऐसे लर्न कर लो कि आपके घरों में जो मोटर लगी है ना, मोटर जो आप सबमर्सिबल जिसको कहते हो, सबमर्सिबल तो नहीं, मोटर जिसे जैसे मोटर ऑन करते हो ना आप, तो जब आप मोटर ऑन करते हो तो आप इसका मतलब याद रखो कि आपने एक हॉर्स पावर की जो आपकी एक हॉर्स पावर की किसी चीज को, अप्लायंस को चला दिया है। घरों की जो मोटर, मोटर होती हैं वो आइडियली आपकी एक हॉर्स पावर की होती हैं, लेकिन जो इंडस्ट्रीज होती हैं उसमें ज्यादा सप्लाई चाहिए होता है तो वो छह छह सात सात या सत्रह सत्रह हॉर्स पावर की भी यहाँ पे हो सकती हैं, ठीक है। एक चीज ये याद रखो। अब यहाँ पे देखो, which is, which of the following is not a combined form of carbon. Combined form of carbon का मतलब क्या हो गया, जो कि आप देखो कार्बन वैसे आपका अबंडेंटली नेचर के अंदर मौजूद है, है ना, लेकिन आप मार्बल देखो, चौक देखो और डोलोमाइट देखो, ये सिर्फ कार्बन के लिए नहीं बोला जाता। इसके जैसे डोलोमाइट है, डोलोमाइट तो कैल्शियम का भी है और मैग्नीशियम का भी कंबाइंड सोर्स बोला जाता है। उसके अलावा उसमें कार्बन जो है वो भी मौजूद होता है। अब मैं आपसे कैल्शियम कार्बोनेट पूछूँ, मार्बल पूछूँ, कैलामाइन पूछूँ, तो ये कार्बन के नहीं, ये कार्बोनेट के फॉर्म होते हैं। किसके? कार्बोनेट के, जो सी ओ थ्री से बना है, चाहे मार्बल है, चाहे चौक है, चाहे डोलोमाइट है, इसमें सिर्फ कार्बन नहीं होता, इसमें कार्बोनेट होता है, यानी कि ऑक्सीजन भी मौजूद होता है। यहाँ पे आप हीरा याद रखो, हीरा is the Purest form of the carbon. हीरा जो है वो प्योर अवस्था में पाया जाता है, एकदम कार्बन की अवस्था में, ठीक है। How many atoms will be one mole of carbon C twelve will contain? एक कार्बन के मोल के अंदर या एक मोल कार्बन के अंदर कितने एटम्स मौजूद होंगे? अब किसी भी चीज का जब आपसे एक मोल पूछा जाता है, एक मोल ऑफ कार्बन एटम, एक मोल ऑफ हाइड्रोजन गैस, एक मोल ऑफ हाइड्रोजन मॉलिक्यूल, एक मोल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, जब भी किसी भी चीज की वैल्यू आपकी एक मोल से तौली जाए तो आप हमेशा याद रखो आंसर आपका six point zero two three into ten is to twenty three होगा। और ये आपका हमेशा एवोगैड्रो नंबर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एवोगैड्रो नंबर जो है ना इसको बोला जाता है। तो six point zero two three into ten is to twenty three हमेशा किसी एलिमेंट की, किसी कंपाउंड की, किसी मॉलिक्यूल की या फिर किसी भी एक पर्टिकुलर आइसोटोप की जो वैल्यू है वो कही जाती है। तो one mole is always equal to one Avogadro number which is equal to six point zero two three into ten is to power twenty three. इसको हम क्या बोलते हैं? एवोगैड्रो संख्या, Avogadro number. In force F is equal to what? अगर मुझे फोर्स का आपसे फॉर्मूला पूछना है तो बहुत ही सिंपल है, F is equal to mass into acceleration. M G H किसका फॉर्मूला है? ये आपके पोटेंशियल एनर्जी जिसको यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं। एम वी किसी भी चीज का फॉर्मूला होता है क्या? होता है। मोमेंटम का फॉर्मूला होता है। संवेग का फॉर्मूला क्या है आपका? मास इनटू वेलोसिटी। और इसी को अगर मैं यहाँ पे हाफ एम वी स्क्वायर कर दूं तो ये काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हो जाता है। U plus ए टी जो है ये v is equal to U plus A T है, जो कि आपकी फिजिक्स में पहली इक्वेशन ऑफ मोशन को कहा जाता है, फर्स्ट मोशन की जो इक्वेशन है उसके लिए। Which of the following is not a voluntary action? देखो स्वैच्छिक कार्यवाही या वॉलेंट्री एक्शन क्या होती है पहले ये समझो, जो हम अपनी विल से कर पाते हैं, है ना। मैं अपने हाथों की मूवमेंट कर रही हूँ, मैं बोल पा रही हूँ तो मैं अपनी विल से कर पा रही हूँ ना, अपनी चाह से कर पा रही हूँ, मैं अपनी इच्छा से कर पा रही हूँ, है ना। अब मेरा इसी टाइम पे मेरी बॉडी के अंदर बहुत एक्टिविटीज हो रही हैं, मेरी किडनी फिल्टर कर रही है, मेरा ब्लड फ्लो कर रहा है, मेरा हार्ट चल रहा है, हार्ट बीट कर रहा है, मेरी रेस्पिरेटरी सिस्टम चल रही है, मेरी बराबर आंखों की जो पुतली है वो मूवमेंट कर रही है, मेरी आंखें ब्लिंक भी कर रही हैं, है ना। हमारे बॉडी में अंदर जो चेंजेस हो रहे हैं या इंटरनल जो चेंजेस होते हैं वो इनवॉलेंट्री होते हैं, जो हमारे हाथ में या आपके हाथ में नहीं होते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ वॉलेंट्री होते हैं जो जैसे मेरी एक्शंस हैं, है ना। अब देखो मुट्ठी को बंद करना वॉलेंट्री एक्शन है, है ना। Moving of a chair voluntary action है। टेकिंग एन ऑब्जेक्ट, किसी चीज को उठाना, वो वॉलेंट्री ऑब्जेक्ट है। लेकिन भाई दिल का धड़कना, है ना, सांसों का चलना, ये तो कोई आपकी वॉलेंट्री एक्शन नहीं हुआ ना, ये आपके इच्छा में नहीं होता, हमारे इच्छा में नहीं होता है, है ना। हालांकि इनके ऊपर हार्मोनल इफेक्ट पड़ते हैं, जैसे अब आपको कोई अच्छा सा सामने से आता हुआ दिख रहा है, है ना, तो हार्ट बीट तेज हो गई, या मतलब घर में रिजल्ट बताना हो तब हार्ट बीट तेज हो गई, तो ये बीटिंग ऑफ हार्ट जो है ना, ये इनवॉलेंट्री एक्शन है, लेकिन आपका हार्मोन्स का ना इफेक्ट इस पे पड़ता है। आप बहुत खुश हो गए तो हार्ट बीट बढ़ जाएगी, आप बहुत दुखी हो गए तो हार्ट बीट स्लो हो जाएगी, आप डरे हो गए तो हार्ट बीट बढ़ जाएगी वापस। तो वो हार्मोनल इफेक्ट जो है ना, इसकी स्पीड को कम या ज्यादा तो कर सकते हैं, लेकिन आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। गिन के मिली हैं सांसें सभी को, सुना है ना आपने, अ, गिन के मिली हैं सबको सांसें, तो ये आपका ये गाना है ना, गिन के मिली हैं सांसें सभी को, ये वही वाला है। बीटिंग ऑफ हार्ट आपके कंट्रोल में यहाँ पे नहीं है। अब इसमें वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री आप समझ गए हो ना। इनवॉलेंट्री जो आपके, अ, आपके, अ, आपके हाथ में है ही नहीं ना। इनवॉलेंट्री, आप आंखें ब्लिंक हो रही हैं, आपको ये लगता है आंखें आप खुद से ब्लिंक कर रहे हो, अब मैं खुद से ब्लिंक कर रही हूँ ना, लेकिन आप एक मिनट में कम से कम सत्रह बार आंखें ब्लिंक करते हो, ये आपको कभी फील होता है? नहीं होता ना। अब हम सांस लगातार ले रहे हैं, क्या सांस आती हुई और जाती हुई आपको फील होती है? वो जब आप नोइंगली सोच के करते हो तब फील होती है, वरना आप सांस कितनी बार ले रहे हो पता भी नहीं चलता है ना। कई बार हमें एक मिनट में हम कितनी बार सांस ले रहे हैं पता भी नहीं चलता जब हम बिजी होते हैं। तो वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री। वॉलेंट्री एक्टिविटीज में आपके रिसेप्टर्स, इफेक्टर्स और स्पाइनल कॉर्ड और आपका ब्रेन इन्वॉल्व होता है, यानी कि सीएनएस और पीएनएस इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन जब आप इनवॉलेंट्री एक्शन लिखते हो तो उसमें आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले यहाँ पे कर रहा होता है, ठीक है। Which of the following causes damages to bridges, iron railings and all the object made of metal. आपको पता है कि देखो बहुत टाइम, पचास साठ साल हो गए, तीस साल हो गए, तो हम ये कहते हैं ना कि भाई ब्रिज पुराना हो गया, बेकार हो गया। किसकी वजह से होता है? जो भी चीजें लोहे की होंगी ना वो जंग की वजह से खराब होंगी। आप लोहा खराब जंग लग जाए, आप उसके पास ऊपर जिंक की पे, पे, जिंक का जो है ना वो आप पेंट भी कर दो, उसके बाद भी वो बहुत साल नहीं चलेगा, आपको उसको रिप्लेनिश करना पड़ेगा, आपको उसको दोबारा बनाना पड़ेगा। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो अभी नई टेक्नोलॉजी या नए ब्रिजेस जो दुनिया भर में बन रहे हैं ना, उसमें आपकी स्टेनलेस स्टील को ज्यादा इस्तेमाल जो है वो किया जा रहा है। और ऐसा भारत के अंदर भी रोड बना है जो कंप्लीटली स्टील का बना है। अगर आप स्टेनलेस स्टील का बनाओगे तो शायद अगर वो पहली बार में अच्छा, अ, कॉम्पोजिशन होके बन रहा होगा तो आपको बहुत ज्यादा जो है ना उसमें टाइम, मतलब फिर वो काफी साल चलेगा, बहुत जल्दी आप ये एक्सपेक्ट नहीं करोगे वो खराब हो जाएगा। Which of the following animal has comparatively longer intestine? तो जो भी ऑर्गेनिज्म आपके घास सिर्फ खाते हैं उनकी इंटेस्टाइन लंबी होती है। खरगोश जो है वो घास खाता है, खरगोश की इंटेस्टाइन लंबी होगी। लेकिन कुत्ता, टाइगर, फॉक्स जो कि मीट के ऊपर या मांस के ऊपर डिपेंड करते हैं, उनकी इंटेस्टाइन बहुत लंबी नहीं होती है। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को आप क्या बोलते हो? बहुत ही सिंपल है, ड्राई आइस के रूप में जाना जाता है, CO2, ड्राई आइस। और ये ड्राई आइस जो है वो कहाँ पे इस्तेमाल की जाती है? इंडस्ट्रीज में, क्रायो प्रिजर्वेशन में, आइसक्रीम जमाने के लिए, मतलब आइसक्रीम को स्टोर करने के लिए आप ड्राई आइस इस्तेमाल करते हो। A dash flame is produced when the oxygen supply is sufficient. अगर मान लीजिए कि आपने एक मोमबत्ती जलाई या कुछ भी जल रहा है और आपके पास बहुत ज्यादा O2 जो है वो अवेलेबल है, ऑक्सीजन अवेलेबल है, तो उस फ्लेम का कलर क्या होगा? जब भी ये क्वेश्चन आए सीधा गैस से कोरिलेट करो। जब आप अपने घर का जो गैस का बर्नर जलाते हो ना, उसमें कौन सी फ्लेम आती है? उसमें हमेशा एकदम बढ़िया वाली नीली कलर की फ्लेम आती है। लेकिन जैसे ही आप देखो कि उसकी गैस कम हो रही होगी या गैस का जो प्रेशर है वो कम है या गैस सिलेंडर में खत्म हो गई है, तब वो हल्की पीली या ऑरेंज होने लग जाती है। तो नीला रंग याद रखिए, जब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में पूरी तरीके से गैस मौजूद होगा या अबंडेंट गैस होगा सफिशिएंट ऑक्सीजन के अंदर, तो आपकी जो फ्लेम है ना वो कैसी हो जाएगी, ऑक्सीजन वाली नीले रंग की। The unit of momentum, formula मैंने आपको बताया मोमेंटम का, P is equal to M into V जो है वो फॉर्मूला है। मास आप किलोग्राम में लिखते हो, वेलोसिटी आप मीटर पर सेकंड में लिखते हो, है ना। तो केजी मीटर सेकंड माइनस, यानी कि केजी मीटर सेकंड माइनस आपका बी ऑप्शन हो गया। फॉर्मूले याद रखने हैं आपको सारे के सारे, ठीक है। अब ये देखो, ये वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पे 18 वोल्ट जो है वो कितने ओम के बराबर, कितने, अब यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स कर दो, ठीक है, ये फिलिंग द ब्लैंक्स है, कर दो। देखो मेरी बात आप ध्यान से सुन लो, आप में से जिसने भी पहली क्लास में आके ये कुछ पंचायती की थी, अरे इसको करने का कोई फायदा नहीं है, पैटर्न चेंज हो रहा है, पैटर्न कुछ ही चेंज नहीं हो रहा। एनसीईआरटी के क्वेश्चंस के बेसिस पे पहले भी क्वेश्चन आते थे, अभी भी आते हैं। ALP में आपको मैं इसी 2018 के ALP में अभी जब मैं क्वेश्चंस निकाल रही हूँ तो कई ऐसे क्वेश्चन हैं जो एनसीईआरटी में सीधे सीधे दिए हुए हैं। हमारी आदत नहीं है ना एनसीईआरटी पढ़ने की। अगर एनसीईआरटी नाइन्थ और टेंथ की आपको पढ़ाओ तो आपको लगता है ये तो तुच्छ चीज है, हम कर क्यों रहे हैं भाई, इनको शायद कुछ आता नहीं है इसीलिए ये नाइन टेंथ की एनसीईआरटी करा रहे हैं, है ना। आप लोगों में से एटी परसेंट बच्चों के दिमाग में यही चीजें आ जाती हैं, जबकि एनसीईआरटी के बिना गुजारा नहीं है और एनसीईआरटी से ज्यादा कॉन्टेंट जो है ना वो किसी भी किताब में आपको मिलेगा नहीं। वही चीज और किताबों ने वन लाइनर जब लिखी है तो मोटी मोटी काफी सात हजार क्वेश्चन, पांच हजार, तीन हजार क्वेश्चन हो गए। हम एनसीईआरटी पढ़ना ही नहीं चाहते हैं। तो अब मैं जब आपका छब्बीस तारीख से कोर्स शुरू करूंगी तो वो एनसीईआरटी बेसिस ही रहेगा, ये बात आप अच्छे से ध्यान रख लो। इनफैक्ट आपके स्क्रीन के ऊपर एनसीईआरटी के पेजेस और एनसीईआरटी के डायग्राम लगे होंगे, उन्हीं के थ्रू जो है ना वो हमें पढ़ाई करनी है। अब ये क्वेश्चन है, कहीं दिक्कत आ रही है? अगर ये क्वेश्चन भी समझ गए होते ना तो आपको पेपर में Group D में किसी भी ओम्स लॉ वाले क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आती। ये ओम्स लॉ है, Ohm's law V is equal to I into R होता है। आपको यहाँ पे ब्लैंक पूछा है, यानी कि आई की वैल्यू पूछी है तो छह होगी। अब सारे ऑप्शन जो है वो छह हैं, तो इसका मतलब वो आपसे क्या जानना चाह रहे हैं, वो आपको डिवाइड आता है कि नहीं आता अठारह का तीन से नहीं जानना चाह रहे, वो आपसे यूनिट जानना चाह रहे हैं कि यहाँ पे यूनिट क्या होगी।
एम्पियर लिख दें क्योंकि यहाँ पे करंट होता है, करंट की यूनिट जो है वो इसके, अ, जो डिस्कवरर हैं एम्पियर साहब जी उनके नाम पे आता है, तो 6 ampere. The percentage of carbon in carbon dioxide, जब आप CO2 लिख रहे हो तो उसमें कार्बन की जो परसेंटेज है वो कितनी लिखने है, फ्रैक्शन में वैल्यू देखो, हमेशा याद रखो कार्बन जो है इसका टोटल 44 होता है, ठीक है। कार्बन का अगर मैं मॉलिक्यूलर मास निकालूं तो 44 होता है, जिसमें से कार्बन जो है ना वो 12 हो जाता है, तो 12 अपॉन में 44 आपको करना रहेगा, जिस इनटू में 100, क्योंकि आपको परसेंटेज पूछा हुआ है, तो आपका आंसर हमेशा फ्रैक्शन में ही आएगा, that is 27 upon 27.3, ठीक है। फ्रैक्शन ऐसे ही निकालना होता है, तो वो आप कंप्लीट करना। नॉन मेटल ऑक्साइड जो है वो यूजुअली क्या होते हैं, नॉन मेटल हमेशा एसिडिक होते हैं। सबसे पहली बार लवॉइजियर के द्वारा मेटल और नॉन मेटल को जब डिफरेंशिएट किया था तो उन्होंने यही स्टेटमेंट देके डिफरेंशिएट किया था कि नॉन मेटल जो है वो एसिडिक होते हैं और मेटल जो है वो बेसिक होते हैं, ठीक है। तो ये सारे 2018 के ALP के क्वेश्चंस हैं, आप एक बार सारे क्वेश्चन कंप्लीट कर लो, आपके दिमाग में एक फ्रेमिंग होगी और फिर जब आप मेरे साथ पढ़ोगे तो आपको पता होगा कि किस वर्ड पे कहाँ पे आपको फोकस करना है। 26 तारीख से एनसीईआरटी का 9th और 10th का सिलेबस शुरू कर रहे हैं, मैं बायो के चैप्टर्स के साथ शुरू करूंगी, या अगर आप चाहते हो कि मैं चैप्टर वाइज कराऊं, चाहे फिजिक्स है चाहे केमिस्ट्री है, तो वो भी हम कर सकते हैं अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। पहले 9th क्लास कवर कर लो, फिर 10th क्लास कवर कर लो, या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि पहले बायो सब्जेक्ट पूरा कर लो, फिर फिजिक्स कर लो, फिर केमिस्ट्री कर लो। आपकी इंजीनियरिंग ड्राइंग और बेसिक फिजिक्स की क्लास शाम को शुरू हो चुकी है। अ, शुभम सर जो हैं वो आपको ये बेसिक, अ, जो इंजीनियरिंग बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग वाला सब्जेक्ट है वो कराने लग रहे हैं। साथ में आपकी मैथ्स जो है ना उसकी क्लास भी चल रही है, है ना, तो एक बार आप पूरा पार्ट जो है वो रिवाइज कर लो। ALP की वैकेंसीज रेलवे के हिसाब से जब रेलवे ने पहले नोटिफिकेशन या एक वर्बल, अ, अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा स्टेटमेंट दी गई थी तो उन्होंने यही कहा था कि अक्टूबर नवंबर में आपके ALP की वैकेंसीज आ जाएंगी। रेलवे की अगली जो वैकेंसीज होंगी वो ALP होंगी। नोटिफिकेशन आपका कभी भी आ सकता है, एक बार जैसे ही एनटीपीसी का सारा पार्ट कंप्लीट हो जाता है आ जाएगा। एनटीपीसी सीबीटी, एनटीपीसी का 6 वाला जो सेक्शन, अच्छा एनटीपीसी का जो लेवल 6 था उसका रिजल्ट आ चुका है, कई सारे बच्चे क्वालिफाई कर चुके हैं। आप में से कोई भी ऐसा बच्चा है जिसका लेवल 6 का रिजल्ट आया हो और वो क्वालिफाई कर चुका हो तो आप मुझे जरूर से डीएम करिएगा, डायरेक्टली मैसेज करिएगा या कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे और आपके ऐप के ऊपर तो देखो सारी पीडीएफ मिलती है, सब कुछ मिलता है, तो उसको कहीं से छोड़ना नहीं है, राइट। फिजिक्स रिजवान, फिजिक्स आपकी शाम को चल रही है। अच्छा, जिनको ये है कि बेसिक साइंस और, अ, जो आपकी इंजीनियरिंग ड्राइंग का फिजिक्स है वो आप शाम को करो। शुभम सर आपको यूनिट एंड मेजरमेंट कल कराए थे, आज भी जो है वो यूनिट्स एंड मेजरमेंट का शायद कोई पार्ट करा रहे हैं या टॉपिक एक बार देख लेना। शाम को आपकी वाली क्लास चल रही है जो थोड़ी सी, अ, पार्ट बी में आती है, है ना। तो एक बार आप शाम को कर लो, आपको कहीं पे भी दिक्कत आएगा तो मुझे बताना। चेन्नई का है ना, सिर्फ चेन्नई का है। चेन्नई जोन में किसी बच, कोई बच्चा ऐसा है जिसका हुआ हो, क्योंकि मेरे पास दो बच्चे आ गए हैं जिनका चेन्नई जोन में हो गया है, तो मैं जल्दी से आपकी बात भी कराऊंगी यहाँ पे उनसे। भाई यूट्यूब पे तो फ्री होगा ना भाई, रीजनिंग का तो रीजनिंग वाले सर से पूछ लीजिए आप, पता नहीं टाइम आपकी क्लासेस का क्या है। बाकी आ, जो रीजनिंग की क्लासेस हैं वो मैं आपकी कल से अरेंज करवा ही दूंगी, ठीक है। रीजनिंग की क्लासेस आपकी कल से अरेंज हो जाएंगी, कोई टेंशन नहीं है। आप जो भी पढ़ाएगा अच्छा ही पढ़ाएगा। आज शाम को introduction to India and Indian state and union territories ये वाला पार्ट मैं कराने वाली हूँ, या मतलब कल से शुरू करते हैं, आज क्वेश्चंस ही कर लेंगे। कई सारे बच्चों को शाम की क्लासेस के बारे में पता नहीं था। शाम की जो क्लासेस हैं वो सात बजे कल से मैंने शुरू कर दी हैं। अपार्ट फ्रॉम it जो फोर्टी डेज का सेशन था वही शुरू किया है वैसे तो, लेकिन स्टेट्स की क्लासेस जो हैं वो आपकी अलग से चलने वाली हैं। एसएससी सीजीएल का जो बैच है वो आपका चल रहा है, साथ में टेस्ट सीरीज एसएससी की चल रही है। आप class24 ऐप पे जाइए, आपको एसएससी का सारा मटेरियल, रेलवे का सारा मटेरियल जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। अभी के लिए guys thank you so much, bye bye, take care. हम मिलते हैं।